आप इधो हैं इसके इतना ने ने प्यारस को सो हुआ हैं लाखे हिर इतना प्यारा लगता यह सकी नई जगा बन गीने गद्दा रखा है इसके और बजयाएं हैसा आप बढ़ा है को कुकुआ झी आ तू छोटा है चोली सोजा बापस छोजा आज फिर से सारी घर की सेटिंग चेंज की मैंने तो पहले तो चदर चेंज की और यह जो चदर बिचाई है मैंने बताना कैसी लग रही है स्माइली वाली तो यहां पर वैसे में यह चदर कभी नहीं बिचाती हूँ बाजू के कमरे में यह चदर बिचाती हूँ पर आज बिचा दी और यहां से सब को चटा के साफ किया इसमें जो दो फूल थे वह बहुत गंदे हो गए थे तो उनको धोने में डाला पर मैं सोच रह हो गया इसकी मैंने चदर चेंज की और कवर मेंने नए लगाए है तो बताना कैसे लग रहे है और यहां पर यह बैट जो खड़ा कर दिया था इधर रख दिया था बहुत जादा रोज कबाड़ा हो जा रहा था तो मैंने इसको फिर से बिचा दिया और क्यूंकि अभी बार है अगर आप लोगों को अच्छे लगे तो बताना में आपको लिंक डाल दूंगी मैंने ओनलाइन मंगवाय थे यह तो और वहां पे लैप्टॉप में व्लॉग चल रहा है और में सुन रही थी काम हो रहा है तो अभी इतना कच्छा निकला है यहां से और कीचन में भी ऐस सही पड़ा है सब कुछ भारमण भामण देखो यहां पे सारा जो साफ कर रही हूं डबे वगेरा कि इतने डबे देखो निकले जो धोने में रख्या मैंने और यह कबार भी बार से पोचना बाखी है अंदर से इसको में अच्छे से साफ करके बराबर से सब जमाया है और न इधर से खाली कर दिया है ताकि खाना वना कुछ बना के इधर रखने के लिए काम लगे और यह कबाट में मैं सब जो एक्ट्रा है वह इसमें डबे में डाले के कबार में रख रही हूं और बाकी का इधर कसार आप क्लीन करूंगी चद्रे जो सारी उतारी है वो धोनी है अ और यहां पर क्लीन किया था पर इसमें से यह तब्बे जो काम के है उसको में कबट में रख दूंगे नीचे नारियल पानी बस यह पुरा क्लीन ही है बस थोड़ी प्लेट्फॉम दोया तो यहां से अठा के यहां पर रखेती उसको भी हटा दूगी बाखी सब क्लीन हो गया पूरा घर और अब सब कुछ क्लीन हो चुका है पूरा घरवर सब क्लीन हो गया मेरी हालत भी इसी हो गई अब मुझे नाना है काम करते करते मुझे साड़े पांच बज गए और अभी चाय वाए पी के अभी प्रियू यू अब मैं धाने पिटू ही नहा वाके फिर खाना ब हुए और फोन का मैंने कवर निकाल दिया है फोन मुझे अब चेक कराने के लिए जाना पड़ेगा कुछ तो भी फोन में प्रोब्लम है मैं आप लोगों कैसी दिखा मुझे समझ में नहीं आ रहा है मेरे फोन में प्रोब्लम हुए कि मैं यही फोन से अभी शूट कर रही फोन में मेरे क्या प्रोब्लम हुए फोन मेरा कल दिखाने जाना पड़ेगा मुझे पता नहीं अचानक से उसकी जो आगे की क्या वुलते उसको आगे का जो कांच होता है फोन का उसका फोड़ा सो उपर आ गया है अपने अब अभी जस्ट चार्जिंग में रख्या ही दो म प्रोब्लम कुछ भी दिखाना पड़ेगा नहीं तो मेरा सब कुछ अटक जाएगा फोन के बिना कुछ नहीं का यहां से दिख रहा है इसका जो कांच है उपर स्क्रीन का यह आपको पुरा लेवल में दिख रहा होगा यहां से और यहां से अब देखो देखो गरा समझ में आये तो देखो दिख रहा है यह पता नहीं केसे यह प्रोब्लम आप अचानक से कांच अधर हो गया इदर से इतना सारा वो भी कितना सारा अधर हो गया है मुझे तो समझ में नहीं आ रहे हैं कि अचानक से इसको फोन को वो क्या गया कितना सारा उपर हो यहां प्रांट पल्च थेह उपर आ गया तोहिए और है क्या होगा अगर इसका समाधान है तो कितना सब उपर अगया खोवर है देखो आपको समझ में आएगा और आ ज опас आ पहिंद क्या और जलती बन जाए तो अच्छा है निए तो में तो सब कुछ फोन के बिना तो अटा की जाता है फोन के बिना कुछ भी नहीं हो पाता है मैं इससे ही वीडियो शूट करती हूं अगर नहीं हो तो मैं वीडियो कैसे शूट करूंगी